Audio Jungle.
इंदौर की एक एडवाइजरी कंपनी के मालिक से ठगी करने की कोशिश करने वाले का एक मामला सामने आया है। फोन करने वाले व्यक्ति ने अपने आप को सेबी विभाग के अधिकारी का पीए बताया और उसने कंपनी के व्यक्ति को कंपनी का ग्राहक समझते हुए उसके द्वारा कंपनी में चल रही सर्विसेज के पैसे वापस दिलाने का झांसा दिया और साथ ही पैसे वापस दिलाने पर टैक्स के रूप में रिश्वत की बात कही।
इंदौर के विजयनगर स्थित कंपनी मॉनिटरिंग सॉल्यूशन के मालिक अंकित व्यास के पास एक फोन आया। फोन करने वाले व्यक्ति ने अपना नाम सिद्धार्थ बताते हुए कहा कि वो सेबी विभाग के अधिकारी निर्मल का पीए बोल रहा है और उसे आपका नंबर अपडेट किया गया है कि आपने किसी कंपनी में पैसा निवेश किया था जो डूब चुका है और आप उस कंपनी की शिकायत करना चाहते हैं। जब अंकित को उसकी बातों पर शक हुआ तो सच्चाई जानने के लिए उसने उसकी हाँ में हाँ मिला दी। इस दौरान आरोपी ने फोन पर विजयनगर सीएसपी और एसआईटी टीम हमारे साथ होने की बात भी कही। साथ आरोपी ने सर्विस रिकॉर्डिंग के लिए अपना व्हाट्सएप नंबर भी सेंड किया, जिस पर सेबी विभाग का लोगो लगा रखा था। फिलहाल पूरे मामले की शिकायत सेबी से करते हुए साइबर पुलिस को की गई है।
आ, हम सबकी वर्किंग जो है मॉनिटरी सॉल्यूशन कंपनी में है। आ, सुबह हमारे पास में अज्ञात नंबर से कॉल आया था जिसमें आ, उन्होंने अपना नाम सिद्धार्थ बताया और ऐसा कहा है कि वो इंदौर सेबी अधिकारी निर्मल जी के पीए है। और हमसे पूछा कि आपने किसी भी इन्वेस्टमेंट एडवाइजरी कंपनी में अगर कुछ अमाउंट इन्वेस्ट करा है या पैसा दिया है तो वो जो हमारा जो है पैसा वो वापस रिटर्न करवा देंगे पूरा की पूरा। और इवन उन्होंने इतना भी कहा है कि ऐसी बहुत सारी डज़नों कंपनियाँ हैं जो उन्होंने बंद करवा दी है, जिसमें कि विजयनगर थाना सीएसपी का उन्होंने नाम लिया है कि वो उनकी हेल्प से और उनकी मदद से वो ये सब कर पा रहे हैं और निर्मल जी की हेल्प से वो कर रहे हैं। और।
इसके अलावा हमारी उनसे जब बात हुई तो हमने उनसे बोला कि हमने सोचा कि अब अंदर जाएँ और पता करें कि कैसा फ़ोन है, किस लिए फ़ोन लगाया। तो हमने उनसे बोला कि हाँ, हमने मॉनिटरी सॉल्यूशन में पैसा दिया हुआ है। हमने अपनी कंपनी का नाम लिया कि हमने मॉनिटरी सॉल्यूशन में पैसा दिया। तो उनने बोला हमें कि अगर आप वो चाहते हो आपका हम पैसा वहाँ से निकलवा देंगे। तो हमने बोला कि वो तो हमने सर्विस का पैसा दिया है और डेढ़ से दो साल हो चुके हैं सर्विस लिए और हमने हमारी सर्विस कंप्लीट हो गई। बोले सर सर्विस कुछ नहीं होती है, आप तो बोलो आपको हम वो पैसा निकलवा के देंगे। उन्होंने हमसे बोला। उसके बाद में हमें वो कुछ कंपनियों के नाम गिनाए उन्होंने कि डिज़ायर ट्रेड इंडिया है, इन सभी पे कंपनी पे जो कराया वो हमने बंद करवाई है, हमने छापा मरवाया इन सभी पे। और इसमें हमारे साथ में पुलिस और सेबी सभी लोग मिले हुए हैं। अब उनको हमने उनसे पूछा भी, उन्होंने हमें वो एसआईटी के बारे में बता रहे थे, बोला एसआईटी का कि जो एसआईटी टीम है वो भी हमारे साथ में है। तो हमने उनसे पूछा कि एसआईटी का सर फुल फॉर्म क्या है, तो उन्होंने बोला सेबी इन्वेस्टिगेशन टीम। मतलब उस बंदे को ये बोलना था कि सेबी इन्वेस्टिगेशन टीम है, बोले वो सब हमारे साथ में इन्वॉल्व है।
सर जैसे कि हमने रिकॉर्डिंग सुनी उस रिकॉर्डिंग में उन्होंने ये भी कहा कि जिन कंपनी को उन्होंने बंद करवाया है उनमें से एक कंपनी मॉनिटरी सॉल्यूशन भी है।
मॉनिटरी सॉल्यूशन में पचास कंप्लेंट है, उन्होंने ये बोला कि हमारे पास जो स्कोर पे है उनके पचास हमारे पास नंबर है पचास क्लाइंटों के, और वो वो भी आप उनका भी हम पैसा वापस करा रहे हैं। जो बंद कराई है कंपनी वो स्टार इंडिया बंद कराई है, मार्केट कैप्टन और मार्केट एरा, कैपिटल वेस और ट्रेड इंडिया, इनका सबका नाम उन्होंने लिया था। और उसमें ये बोला था कि हम अभी जो हमारे जो सीनियर मैनेजर है, सीनियर सर है निर्मल जैन जी, निर्मल जैन जी अभी आपसे संपर्क करेंगे और वो अधिकारी बड़े हैं, उनसे आप थोड़ा संभल के बात करिएगा, वो आपका पूरी प्रोफाइल का देखने के बाद आपका पैसा जो है चेक से आपको ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा।
सर इसमें उन्होंने आपसे कोई पैसे की मांग की है?
पैसे की मांग नहीं की पैसा इनडायरेक्टली लिया इन लोगों ने। कहने का मतलब इन्होंने ये बोला कि हम दो दिन के अंदर आपका पूरा पेमेंट दे देंगे, उसके बाद एक छोटा सा अमाउंट रहेगा वो आप हमें दिखाना, हम आपको चेक का फ़ोटो भेजेंगे, उसका थर्टी फोर्टी परसेंट जो भी आएगा आप पहले हमारे अकाउंट में क्रेडिट करिएगा और फिर हम आपको वो चेक आपके दिए गए एड्रेस पे सेंड करेंगे। कुल मिला के उनका ये मोटो था कि इंदौर जो है ना वो एडवाइजरी कंपनी फ्रॉड है सारी, वो क्लियर बोल रहे हैं। और जो सेबी बैठा है वो सेबी से हम डायरेक्ट कॉल कर रहे हैं सेबी ऑफिस से, और हमारे पास मतलब पुलिस वालों का भी टीम है और डायरेक्ट मतलब पैसा निकालने के लिए वो पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहे हैं। तो हम लोगों ने एक मतलब उसको ये भी बोला कि हम प्रॉपर सेटिस्फाई मॉनिटरी सॉल्यूशन की सर्विस है, लेकिन उनका ये बोलना है कि सर्विस सर्विस कुछ नहीं होता, जस्ट एक फ्रॉड है ये, आप जो एडवाइजरी ले रहे हो कोई सर्विस नहीं। मैंने उसको बताया कि प्रॉपर जीएसटी पे हमने किया है, सब कुछ किया, तो उन्होंने बोला ऐसा कुछ भी नहीं होता। हाँ, उन्होंने एक बात ये और बोली थी कि सेबी जो है टैक्स लेती है, सेबी पैसा लेती है हर एडवाइजरी कंपनी का, लोग वो पैसा पे नहीं कर रहे हैं, इसीलिए सेबी ये टीम बनाई है हम लोगों ने और हर कंपनी वालों को टोटल बंद करा के छोड़ेंगे। और सर्विस के नाम पे कुछ होता ही नहीं है, सर्विस सर्विस और ये सब बेकार चीज़ें हैं, केवल एनएसई की साइट में काम होता है और कुछ नहीं, नथिंग।
यानी आपसे जो पैसे की मांग की गई है वो टैक्स के रूप में की गई।
टैक्स के रूप में भी। और बोला कि जैसे हम, मैंने जो बोला था उस टाइम हमारे पास जब कॉल है तो हमने बताया था कि साढ़े आठ लाख रुपए हमने पे किया है और डेढ़ साल से हमारी सर्विस चल रही है मॉनिटरी सॉल्यूशन से, but each and everything clear है, हमने सर्विस के नाम पे ही पैसा दिया था। मैंने बोला कि मैं सेटिस्फाई हूँ, फिर भी वो मेरे को प्रेशर डाले कि सर कुछ सर्विस नहीं होती, नथिंग। उनका बस एक ही मोटो है कि हम पैसा निकाल देंगे दो दिन के अंदर और जो भी बंदा आपसे पैसा ले रहा हम उसकी पेशी आपसे करवा देंगे, आपको एक कॉन्फ्रेंस में करेंगे। और बार बार निर्मल जैन जी का नाम ले रहा जो सेबी ऑफिसर है इंदौर के, बार बार के हम उनकी मीटिंग कराएंगे, आप बैठेंगे, क्लाइंट बैठेंगे, जो एग्जीक्यूटिव है वो बैठेगा आपके साथ जिसने आपसे पैसा लिया हुआ है। तो उन मतलब एक प्रेशर दिया जा रहा है हमको और पुलिस और इन सब के थी धमकी दी जा रही है कि हम रिकवरी करके देंगे और सारा पैसा हम आपको निकाल के देंगे।
सेबी का लोगो भी लगाया। जब हमने व्हाट्सएप पे उनको डॉक्यूमेंट मांगे उनने, तो जो व्हाट्सअप नंबर दिया उस पर दोनों पे सेबी का लोगो लगा है। दो व्हाट्सअप नंबर दिए उनने, दोनों नंबर अपने पास है। तीन नंबर जिस नंबर से फ़ोन आया वो अलग है, तीनों नंबर से बात हुई है अपनी। उस पर ये बोल रहे हैं कि हम आपका पैसा पूरा रिफ़ंड करा देंगे, 99% से भी ज़्यादा आपका हो जाएगा। इवन जो प्रॉफिट कमिटमेंट, अगर प्रॉफिट आपको कुछ बोला है, वैसे तो अब मैंने मना करा कि हमने कोई प्रॉफिट उनने बोला नहीं है, आपको सर्विसेज दी है, इतनी हमको सर्विसेज दी है डेढ़ साल की, तो उसमें ये बोल रहा है कि जो आपको प्रॉफिट भी बोला होगा वो भी हम आपका पूरा पैसा उसका सिक्सटी परसेंट सेवेंटी परसेंट वो भी आपको दिलवाएँगे, यानी जितना अमाउंट।
और ये कोई एक इंडिविजुअल बंदा नहीं है, मतलब जब उस बंदे से बात कर रहे थे तो जो पीछे का बैकग्राउंड था वहाँ से बहुत सारे लोगों की आवाज़ आ रही थी कि वो और लोग भी कॉल कर रहे थे। मतलब एक मुझे लगा शायद बात सुन के उस समय पे कॉल को बात करके कि कोई एक ऐसा गिरोह है जो इंदौर में चल रही एडवाइजरों को टोटली तरह से बदनाम कर रहे हैं, क्लाइंट को ज़बरदस्ती प्रेशराइज करके उनको नुकसान बता के उनको सेबी के पुलिस के नाम पर डरा के या उनको और लालच दे के कि हम आपका पैसा वापस कराएंगे, उसके लिए कंपनी के खिलाफ भड़का रहे हैं। आप रिकॉर्डिंग सुनेंगे तो आपको समझ में आएगा कि उसने कहीं से भी एक भी परसेंट कुछ ऐसी बात नहीं बोली कि हाँ आपने जो पैसा दिया वो सही दिया है या आपको उससे कुछ बेनिफिट मिलेगा, जबकि इनपुट हम उल्टा बोल रहे थे कि हमें उनसे बेनिफिट मिला है, तब भी वो चीज़ सुनने को तैयार नहीं, वो सिर्फ निगेटिव कंपनी के बारे में सिर्फ निगेटिव चीज़ बता रहा था। और सिर्फ ये ऐसा नहीं कि उसने हमें फ़ोन लगाया, ना जाने वहाँ पे कितने बच्चे बैठे हुए हैं, कितने लोग ये काम कर रहे हैं और कितने क्लाइंटों को ना लगा फ़ोन लगा के भड़का के, क्योंकि कोई भी जाहिर सी बात है किसी बंदे ने अगर सौ रुपये या पाँच सौ रुपये दिए और उसको अगर कोई थर्ड पर्सन फ़ोन लगाएगा और बोलेगा वो मैं आपको वापस करा रहा हूँ, तो जाहिर सी बात है वो फिर उसको बताएगा कि आप पुलिस में जाओ, आप ये करो। तो वो उसी प्रकार का भी आपने देखा होगा कि जो एस I T गठित हुई थी उसमें कुछ कंपनियों के केसेस आए। हो सकता है कि कुछ कंपनियों के साथ में कुछ कंपनियों ने गलत किया हो, कुछ बच्चों ने गलत किया हो, लेकिन एक कंपनी एक बच्चे की वजह से पूरी फील्ड को बदनाम करना या बोलना कि एडवाइजरी ही गलत है या फिर ये चीज़ गलत हो रही है, वो चीज़ गलत है। और ये मुझे लगता है कि कोई बड़ा गिरोह है जो चल रहा है, अब इसका सपोर्ट कौन कर रहा है इसका भी नहीं है खुलासा, आपको पुलिस जो भी इंक्वायरी होगी उसमें मालूम चलेगा कि कौन लोग हैं इसके पीछे हैं।
ये ये जो अज्ञात पुरुष की जो प्लानिंग है वो आप भाप चुके हैं, क्या इसकी आशंका उसे है?
अब उससे मतलब उसकी प्लानिंग साफ समझ में आई थी कि कोई बंदा है जिसको अपन मीडिया उसको डराएंगे, पुलिस का नाम उसने लिया कि पुलिस का इन्वॉल्वमेंट है, अब ये नहीं मालूम है कि नहीं है, सेबी का नाम ले रहा है, यहाँ तक कि उसको सेबी का जिसका नाम ले रहा है उसका पूरा असली नाम भी नहीं मालूम, वो निर्मल जैन बोल रहा है जबकि निर्मल जैन का पूरा नहीं है नाम। तो हाँ ये तो ये नहीं, उसको नहीं, मुझे लगता है कि अभी तक तो नहीं मालूम है,
आप उसका झूठ समझ चुके हैं, बात उसे पता है?
अभी भी टच में
अभी भी बात
अभी भी टच में, अभी भी हमारे पास में फ़ोन आ रहा है, अभी भी उसने बोला हुआ है कि शाम को हमारे जो हेड हैं निर्मल जी वो आपसे बात करेंगे, उनके बारे में बताया कि वो बहुत बड़े सर हैं, आप उनसे रिस्पेक्ट से बात करिएगा, उनको कुछ ज़्यादा बोलिएगा मत, वो जैसा पूछे जैसा बोले आप उनकी सुनिएगा, वही आपको सोल्यूशन देंगे और वही आपको आपका पैसा दिलाएंगे। और हो सकता है कि आपने जो पैसा दिया उससे ज़्यादा आपको पैसा दिला दें। क्यों? क्योंकि अभी आपने देखा होगा, बोले आपने पेपर पढ़ा होगा, इंदौर में जिस हिसाब से पुलिस के छापे पड़ रहे हैं, तो जो कंपनियाँ हैं अगर किसी ने एक लाख रुपये दिया है और अगर क्लाइंट जाके पैसा मांग रहा है तो उसको दो लाख रुपये भी कंपनियाँ दे रही हैं, क्योंकि सारी कंपनियां, कंपनियों के मालिक डरे हुए हैं, बच्चे डरे हुए हैं, उसका ही बोलना है।
वो जिस तरह से टैक्स के रूप में आपसे पैसा मांग रहा है, तो क्या अंदेशा है कि कितने रुपए की मांग वो कर सकता है?
आ, उसकी बातों से तो मुझे लग रहा था कि एक बार उसने उससे पूछा भी कि आप इसके बदले में आप क्या लोगे, तो उसने बोला कि सर देखिए आपको अगर हम हम आठ लाख रुपया उससे ज़्यादा दिलाते हैं तो एटलीस्ट कुछ तो लेंगे, लेकिन जब उसने उससे पूछा कि चलो सर आपको कम आप बोलोगे तो फिफ्टी परसेंट दे देंगे, हाँ सर वो जो भी रहेगा लगभग लगभग मैं आपको फिर बताऊंगा, आपका चेक तैयार हो जाने दो, आपकी जो फाइलिंग है मेरे सर के पास हमने पहुंचा दी है, बताएंगे जो भी रहेगा। मतलब एटलीस्ट मुझे उनकी बातों से लग रहा था कि फोर्टी फिफ्टी थर्टी परसेंट के समथिंग का जो भी अमाउंट वो रिटर्न कराने का बोल रहे थे वो हमसे उसके बाद में लेंगे।
पुलिस उठाएगी,
एक्चुअली जब हमने रिफ़ंड की बात करी थी, उन्होंने नॉर्मली पूछा था कि अगर आप हमारा रिफ़ंड करवा देते हैं तो आपका कुछ चार्जेस या कुछ रहेगा, तो उन्होंने पहले तो सबको इन्वॉल्व करते हुए विजयनगर थाना सीएसपी और निर्मल जी को और इवन एमपी गवर्नमेंट को भी इन्वॉल्व करते हुए ये कहा कि हम किसी चीज़ का कोई चार्ज नहीं लेंगे, बट सेबी इन सब चीज़ का एक टैक्स लेती है।
हाँ।
लाइक अगर आपने आठ दस लाख रुपये, पाँच लाख रुपये कुछ भी अमाउंट अगर किसी कंपनी में दिया है तो उसका एक टैक्स बनता है जो कि सेबी लेती है सब कंपनी से, तो आपको वो अमाउंट हमको पे करना पड़ेगा, जबकि सेबी किसी से कोई टैक्स नहीं लेती है। पर उसका कहना यह था। और इवन वो ये कहकर भी धमका रहा था कि मतलब बहुत सारी कंपनी उसने पहले भी बंद करवा दी और कुछ कंपनीज के उसके पास में कुछ एम्प्लॉयज़ भी है। वो उन्होंने बोला कि वो सीएसपी की हेल्प से और निर्मल जी की हेल्प से उन्होंने इवन उसको थाने में कस्टडी में रख रखे हैं कुछ एम्प्लॉयज़ जो कि ऐसा फ्रॉड कर रहे हैं। तो मतलब बस ऐसी बहकी बहकी बातें कर कर वो धमकाने की कोशिश कर रहा था कि आपके पैसे तो हमको रिफ़ंड हो जाएंगे और इंदौर में सारी कंपनीज जो है कि वो फ्रॉडुलेंट है, फ्रॉड वर्क करती है।
इस फ्रॉड कॉल को लगभग आठ घंटे हो गए, तो आपने इसके खिलाफ कोई एफआईआर दर्ज कराई है अभी?
नहीं, अभी फ़िलहाल में तो एफआईआर दर्ज नहीं कराई है, बट हाँ हम करवाने वाले हैं जल्द ही।
और इसके।
मैंने हाँ बोला कि हाँ मॉनेटरी सॉल्यूशन पेमेंट दिया हुआ है। आप मानेंगे नहीं, हर आधा घंटे में उस बंदे का सिद्धार्थ का कॉल आ रहा है कि आप हमको ये डॉक्यूमेंट दे दीजिए, वो डॉक्यूमेंट दे दीजिए। मतलब इतना स्ट्रॉन्ग फॉलोअप वो लोगों ने रखा है कि रात तक की मीटिंग वो लोग फिक्स करने के लिए तैयार है कि रात में भी हम कॉल लगाएंगे, आप हमको ये चीज़ें बताते जाइएगा, क्लियर कर दीजिएगा। मतलब फॉलोअप इतना स्ट्रॉन्ग ले रहे हैं वो लोग।